नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। कई बार अति आत्मविश्वास, नासमझी, अनुभवहीनता और कहना चाहिए कि ये जो नई-नई जमात आ रही है, नई पीढ़ी के जो लोग आ रहे हैं, वो जिस तरीके से हवा के घोड़े पर सवार होकर के किसी के बारे में कुछ भी बोल देते हैं, कई बार ये चीज़ें बहुत भारी पड़ती हैं। और राहुल गांधी वाला जो प्रकरण है, जिसमें उन्होंने 2019 के लोकसभा चुनाव में सारे मोदियों के बारे में वो चोर हैं ऐसी टिप्पणी की थी, आज उसका नतीजा ये है कि सूरत की कोर्ट से दो साल की सजा, संसद सदस्यता चली गई, बंगला खाली करना पड़ा। सूरत की अपर कोर्ट में उन्होंने याचिका दाखिल की कि इस सजा पर स्टे किया जाए, रोक लगाई जाए, वो भी नहीं हुआ। अब गुजरात हाईकोर्ट पहुंचे तो गुजरात हाईकोर्ट ने भी उनको फौरी तौर पर कोई राहत देने से इनकार कर दिया है। यानी गुजरात हाईकोर्ट से भी उनको एक और झटका लगा है। सुनवाई हुई है, दोनों पक्षों ने अपने तर्क पेश किए हैं। राहुल गांधी की तरफ से अभिषेक मनु सिंघवी पेश हुए थे कोर्ट में और दूसरी तरफ से नानावटी जो है वो पेश हुए थे और दोनों के तर्क सुनने के बाद गुजरात हाई कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया, यानी अभी उस पर फैसला नहीं सुनाया है। जिस कोर्ट ने राहुल गांधी को सजा सुनाई थी उसको आदेश दिए गए हैं कि जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हैं वो सब हाई कोर्ट के सामने पेश किए जाएं। दो मई को एक्चुअल में इस केस की सुनवाई हुई थी और हाई कोर्ट ने जो अंतरिम राहत मांगी गई थी राहुल गांधी के वकील के द्वारा, राहुल गांधी के द्वारा, वो देने से इनकार कर दिया। अंतरिम राहत ये क्या चाहते थे कि सूरत की कोर्ट ने जो दो साल की सजा सुनाई है राहुल गांधी को, उसको स्टे किया जाए, तो वैसा नहीं हुआ है, बल्कि कोर्ट ने ये कहा है कि मामले की अंतिम सुनवाई पूरी होने के बाद हम फैसला सुरक्षित रखेंगे, छुट्टी के दौरान कोर्ट फैसला लिखेगी। यानी अब जून तक ये मामला टल गया है, तो जून तक राहुल गांधी के सिर पर तलवार लटकी रहेगी कि ये अयोग्य ही रहेंगे, यानी दो साल की सजा इनको भुगतनी ही है, संसद सदस्यता वापस नहीं आनी है, बंगला वापस नहीं आना है, या हाई कोर्ट कोई रिलीफ देगी छुट्टियों के बाद। और अगर हाई कोर्ट ने भी रिलीफ नहीं दिया तब अंतिम विकल्प इनके सामने बचेगा सुप्रीम कोर्ट का। और ये हम और आप जानते ही हैं कि सूरत जिले की एक कोर्ट ने इनको मोदी सरनेम पर आपत्तिजनक भाषण देने के लिए, बात करने के लिए दो साल की सजा सुनाई थी और उसके बाद क्या हुआ है ये आप और हम जानते हैं। जो शिकायत करता है वो गुजरात के पूर्णेश मोदी हैं, जो एमएलए हैं और जो इससे पहले मंत्री रह चुके हैं। हाई कोर्ट में भी पूर्णेश मोदी ने अपने वकील निरुपम नानावटी को पेश किया और वहां पर जज ने ये आदेश पारित किया कि जो मूल दस्तावेज हैं कोर्ट के द्वारा वो हमारे सामने पेश किए जाएं। देखिए नानावटी ने क्या-क्या कहा है। नानावटी ने कहा कि राहुल गांधी को कोर्ट ने अयोग्य नहीं ठहराया है। अयोग्यता जो है वो संसद की ओर से ही बनाए गए कानून के संचालन के कारण हुई है। यानी ये कानून है कि अगर किसी संसद सदस्य को या विधानसभा सदस्य को दो वर्ष या उससे अधिक की सजा होती है तो उनकी संसद सदस्यता या विधानमंडल की सदस्यता स्वतः ही चली जाएगी। और ये 2013 में सुप्रीम कोर्ट के एक आदेश के बाद से व्यवस्था लागू हुई है। तो यही कहा नानावटी ने कोर्ट के सामने कि अयोग्यता जो है वो संसद की ओर से बनाए गए कानून के संचालन की वजह से हुई है, सजा सुनाए जाने की वजह से नहीं हुई है, यानी कोर्ट के आदेश से नहीं हुई है। और इनका यानी राहुल गांधी का जो मूल निवेदन है वो ये है कि आठ साल के लिए वो सक्रिय राजनीति से बाहर हो जाएंगे। ये दो साल की जो सज़ा सुनाई गई है, इसकी वजह से वो अगले आठ साल के लिए सक्रिय राजनीति से बाहर हो जाएंगे। ऐसा क्यों कहा इन्होंने? क्योंकि दो साल की तो इनको सज़ा सुनाई गई है, तो अगर दो साल की सज़ा इनको भुगतनी पड़ गई, यानी जेल में रहना पड़ गया, तो फिर जब ये जेल से छूटेंगे तो उसके और छह साल तक ये कोई चुनाव नहीं लड़ पाएंगे, ना विधानसभा का ना पार्लियामेंट का। और नानावटी ने जो पूर्णेश मोदी की तरफ से पेश हुए थे, उन्होंने राहुल गांधी की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से संबंधित समाचार रिपोर्ट पढ़ी कोर्ट में, गुजरात हाई कोर्ट में, जिसमें राहुल गांधी ने ये कहा कि मैं गांधी हूं, सावरकर नहीं, और माफी नहीं मांगूंगा। तो पूर्णेश मोदी के वकील ने ये कहा कि राहुल गांधी ने कहा कि वो सजा और जेल से डरने वाले नहीं हैं और वो जीवन भर के लिए अयोग्य ठहराए जाने पर भी पीछे हटने वाले नहीं हैं। ये उनका सार्वजनिक स्टैंड है, लेकिन यहां कोर्ट के सामने उनका स्टैंड कुछ अलग ही है। अगर आपका यही स्टैंड है तो यहां कोर्ट में याचिका के साथ क्यों आए हैं? नहीं आना चाहिए था। उन्हें रोते हुए बच्चे की तरह नहीं होना चाहिए। या तो सार्वजनिक रूप से किए गए अपने स्टैंड पर टिके रहें या कहें कि आपकी मंशा कुछ और थी। नानावटी ने यह भी कहा कि उनके खिलाफ कुल 12 मामले मानहानि के हैं, यानी अकेला यही मामला नहीं है जिसमें उन्होंने किसी ना किसी की मानहानि की है और मानहानिकारक टिप्पणियां की हैं। उन्होंने कहा कुल मिलाकर के 12 मानहानि के मामले हैं और पुणे कोर्ट में सावरकर को लेकर के की गई टिप्पणी के संबंध में उनके खिलाफ अन्य शिकायतें भी हैं। वो एक राष्ट्रीय राजनीतिक पार्टी के नेता हैं जिसने देश पर 40 साल तक शासन किया है, लेकिन अगर वो इस तरह के बयान दे रहे हैं तो उन्हें सबक सिखाया जाना चाहिए। उन्होंने सॉरी भी नहीं कहा, उनकी ओर से कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया गया, यानी कुछ नहीं।
उन्होंने कहा है कि माफी अगर नहीं मांगनी है तो ना मांगे, ये आपका अधिकार है, हक है, लेकिन फिर ये हल्ला क्यों? उन्होंने यानी पूर्णेश मोदी की तरफ से कहा कि इस मामले में वो पीड़ित हैं। पूर्णेश मोदी, अपराध गंभीर है, संसद भी यही कहती है, दोष सिद्धि पर स्थगन के उनके आवेदन को अनुमति नहीं दी जानी चाहिए, आवेदन को खारिज कर दिया जाना चाहिए। ये गुजरात हाईकोर्ट में पूर्णेश मोदी के वकील नानावटी ने कहा। अब जरा ये जान लें कि राहुल गांधी के वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने क्या कहा। इन्होंने कहा कि सीआरपीसी की धारा तीन सौ नवासी एक के तहत सजा पर रोक लगाने की परीक्षा असाधारण परिस्थितियां हैं। धारा तीन सौ नवासी सीआरपीसी किसी व्यक्ति के दोषी होने या ना होने से संबंधित नहीं है, लेकिन ये सुविधा के संतुलन के बारे में है। यहां मानहानि को अक्षम्य अपराध माना जा रहा है। स्थिति की अपरिवर्तनीयता को देखना होगा। एक निर्वाचित व्यक्ति लोगों का प्रतिनिधि होने का अधिकार खो देता है जो अपरिवर्तनीय है। यह अगला सत्र, बैठकें आदि किसी में भी हिस्सा नहीं ले पाएंगे। आपको याद है क्या कहा गया था सूरत की अपर, अपर कोर्ट में, और यहां भी जो तर्क दिए गए हैं राहुल गांधी के वकील की तरफ से, वो ये दिए गए हैं कि साहब इनकी चूंकि संसद सदस्यता चली गई है, दो साल की जो मैक्सिमम सजा सुनाई गई है उसके चलते, इसलिए इनको अपूरणीय क्षति हुई है। अब ये लोगों की आवाज भी नहीं उठा पाएंगे। तो इस पर जो शिकायतकर्ता के वकील हैं उनका कहना था कि इस देश में और दुनिया में ऐसे बहुत लोग हैं जो किसी सदन के सदस्य नहीं हैं, उनको भी लोगों की सेवा करने से कोई रोक नहीं सकता है। और ये कैसे कहा जा सकता है कि अगर किसी की संसद सदस्यता चली गई और विधानसभा की सदस्यता चली गई तो उसको अपूरणीय क्षति हो गई। मतलब ये अजीबोगरीब तर्क वहां पर पेश किए गए। और अभिषेक मनु सिंघवी ने यह भी कहा कि अगर चुनाव आयोग उपचुनाव कराता है तो राहुल गांधी तो चुनाव लड़ नहीं सकते, कोई और लड़ करके अगर जीत जाता है तो क्या हम उसे बाद में हटा सकते हैं? नहीं। लेकिन फिर अगर राहुल गांधी बरी हो जाते हैं, उनकी सजा पर स्टे हो जाता है, उसको खारिज कर दिया जाता है, तब क्या होगा? इससे सरकारी खजाने का भी नुकसान होगा। और अभिषेक मनु सिंघवी ने राजस्थान बनाम सलीम खान, सलमान सलीम खान केस में सुप्रीम कोर्ट के 2014 के फैसले का भी हवाला दिया। उन्होंने कहा कि चुनाव प्रचार के दौरान दिया गया भाषण पूर्ण शक्तियों के साथ संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक ए को आकर्षित करेगा। ट्रायल कोर्ट ने एक जादुई गवाह के साक्ष्य पर भरोसा किया जो शिकायत दर्ज करने के दो साल से अधिक समय बाद अदालत में पेश हुआ था। तो सिंघवी ने यह कहा कि मानहानि के मामले में राहुल गांधी को अभी तक सजा नहीं मिली। अगर ऐसी सजा होती भी है तो तीन छह महीने की सजा दी जाती है। मैं पहली बार का अपराधी हूँ, यानी राहुल गांधी पहली बार के अपराधी हैं और मुझे एक जमानती गैर संज्ञेय अपराध के लिए अधिकतम सजा दे दी गई है जो समाज के खिलाफ है। मतलब अजीबोगरीब तर्क अभिषेक मनु सिंघवी ने वहाँ पर दिए हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि न्यायिक त्रुटि ये है कि ट्रायल कोर्ट का कहना है कि राहुल गांधी राफेल मामले में सुप्रीम कोर्ट से चेतावनी प्राप्त कर चुके हैं, यानी सुप्रीम कोर्ट ने उनको राफेल मामले में भी चेतावनी दी थी। तो अभिषेक मनु सिंघवी ने राहुल गांधी के लिए अंतरिम सुरक्षा देने की मांग की, जबकि जो जस्टिस हैं हेमंत, उन्होंने राहुल गांधी को अंतरिम सुरक्षा देने से इनकार कर दिया, यानी सजा पर रोक लगाने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि दोष सिद्धि पर रोक लगाने की उनकी याचिका पर हम फैसला सुरक्षित रख रहे हैं, छुट्टी के बाद फैसला सुनाएँगे और छुट्टी में ही ये फैसला लिखेंगे। तो राहुल गांधी की मुश्किलें जो हैं वो बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। वो बहुत उम्मीदों के साथ गुजरात हाईकोर्ट गए थे, उसका दरवाज़ा खटखटाया था, लेकिन वहाँ से भी उन्हें अंतरिम राहत नहीं मिली है और अंतिम फैसले के लिए उनको छुट्टियों के बाद तक का, यानी जून तक का इंतजार करना पड़ेगा। अभी मई में तो कुछ नहीं होने वाला है।
अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।